फ्रेंड्स, क्या आप सभी मेरी तरह ये बात जान के शौक थे कि Drew McIntyre को WWE से सस्पेंड कर दिया गया है? वेल, इसका रीज़न क्या है, चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। असल में हुआ कुछ यूँ था कि भाई हमारे Drew McIntyre ने जीत लिया था मनी इन द बैंक और उसके बाद जब मैच हो रहा था डेमियन प्रीस्ट और सेथ रॉलिंस के बीच में वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए, तो बीच में आ धमके थे Drew McIntyre. उन्होंने अपना मनी बैंक दिया था और भाई डेमियन प्रीस्ट के चैंपियनशिप बेल्ट के वो पीछे पड़ गए थे। इसके बाद हुआ कुछ यूँ कि जैसे ही Drew McIntyre Seth Rollins और डेमियन प्रीस्ट पर हावी होने लगे तो बीच में आ गए सीएम पंक। यार अब पंगे लोगे तो भुगतना ही पड़ेगा। जो सीएम पंक के साथ Drew McIntyre ने किया था तो जाहिर सी बात है सीएम पंक ने भी उसका बदला तो लेना ही था। खैर सीएम पंक ने दे धनाधन दे धनाधन मारा है Drew McIntyre को, इतना मारा कि उनकी तो हालत ही खराब हो गई और जब वो बिल्कुल भी हिलजुल नहीं पा रहे थे तो उनको उठा के फेंक दिया सीएम पंक ने रिंग के अंदर। मौके का फायदा उठाया हमारे डेमियन प्रीस्ट ने और मौके पर चौका मार के उन्होंने Drew McIntyre को हरा दिया। साथ ही साथ उन्होंने अपनी वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप भी रिटेन कर ली। उसके बाद हुआ कुछ यूं कि Drew McIntyre को इतना शदीद गुस्सा आया सीएम पंक पर कि उन्होंने बैक स्टेज होने वाली कॉन्फ्रेंस में भी यार कोई लिहाज ही नहीं किया। कॉन्फ्रेंस तो पूरी की पूरी बिगाड़ दी, साथ में रॉ के जनरल मैनेजर एडम पियर्स पर भी गुस्सा हो गए और इतना भड़क गए कि उन्होंने तो जनरल मैनेजर पर हाथ ही उठा दिया। खैर उस सिचुएशन को तो संभाल लिया गया, लेकिन उसके बाद जनरल मैनेजर हमारे एडम पियर्स इतने ज़्यादा गुस्सा थे कि उन्होंने Drew McIntyre को सस्पेंड ही कर दिया और साथ ही साथ सीएम पंक पर भी पेनल्टी डाल दी है। अब जाहिर सी बात है यार, Drew McIntyre जैसे लोग घर तो बैठने से रहे। मौके का फायदा उठाकर हॉलीवुड टैलेंट एजेंसी ने ऑफर दी Drew McIntyre को कि आप आइए और हमारे नेक्स्ट टैलेंट बनिए। खैर अब क्योंकि Drew McIntyre के पास कोई और अपॉर्चुनिटी नहीं थी तो उन्होंने इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया है और अब फाइनली वो इस एजेंसी के नेक्स्ट टैलेंट बन चुके हैं। और बात सिर्फ यहीं पे ख़त्म नहीं होती, बल्कि उस एजेंसी ने यह भी दावा किया है कि Drew McIntyre ही नहीं बल्कि सीएम पंक और डेमियन प्रीस्ट भी उनके एजेंसी का हिस्सा बन चुके हैं। और अब देखना है कि उस एजेंसी का क्या हाल होगा जब सीएम पंक और Drew McIntyre उस एजेंसी में आमने सामने होंगे। कहीं ऐसा ना हो कि उनको वहां से भी लात मार के निकाल दिया जाए। खैर मेरे ख्याल से तो वो दोनों इतने बेवकूफ़ नहीं है कि अपनी रोजी को हर जगह से लात मारें। वैसे आपका क्या कहना है इस बारे में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चले अब बात कर लेते हैं हम John Cena के बारे में। जैसे कि हम सबको पता ही है कि John Cena WWE का बहुत पुराना पार्ट रह चुके हैं और अभी रिसेंटली उन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस की है। तो आखिर इसकी वजह क्या है कि John Cena को अलविदा कहना पड़ा है WWE को? वेल इसकी रीजन ये है कि John Cena काफी टाइम से जो है हॉलीवुड मूवीज का हिस्सा बने हुए हैं और अब उनका शेड्यूल इतना ज़्यादा बिजी हो चुका है कि वो WWE को बिल्कुल भी टाइम नहीं दे पा रहे हैं। इसीलिए फाइनली उन्होंने डिसाइड किया है रेसलमेनिया 40 के बाद कि वो अलविदा कह देंगे WWE को, ताकि वो अपना पूरा का पूरा टाइम दे सके हॉलीवुड मूवीज को। वेल, आप में से जिसको भी नहीं पता है कि अभी John Cena की रिसेंटली 2024 अगस्त में कौन सी मूवी रिलीज होने वाली है, तो मैं बता दूं भाई कि फटाफट सब पहुंच जाए थिएटर में, क्योंकि John Cena की आने वाली है बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त मूवी जिसका नाम है जैकपॉट। इसमें आपको नजर आएगी एक बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त किस्म की फाइटिंग, क्योंकि इस मूवी की कुछ थीम इस तरह की है कि एक लड़की होती है जो कि एक स्ट्रगलिंग एक्ट्रेस होती है, उस वो जीत लेती है बहुत ही बड़ा प्राइज।
जी हाँ भाई, वो जीत लेती है एक लॉटरी प्राइज। और उस शहर का कुछ यूँ सिस्टम होता है कि अगर कोई भी लॉटरी जीत जाए, बहुत ही बड़ी लॉटरी, तो सुबह होने तक जब तक लॉटरी का विनर अनाउंस नहीं हो जाता तो कोई भी बंदा लॉटरी वाले विनर को मार कर उस लॉटरी का हकदार बन सकता है। वैसे अगर हमारे नज़रिए से देखा जाए तो यार ये तो मर्डर या किलिंग कहलाएगा, लेकिन नहीं, उस कंट्री का रूल ही कुछ यूँ था कि अगर आप सुबह होने से पहले पहले उस लॉटरी विनर पर्सन को मार दोगे तो भाई आप पे कोई किलिंग का केस नहीं होगा, बल्कि आप उस लॉटरी के हकदार बन जाओगे। तो इस सीन के बाद वो लड़की बहुत ही ज़्यादा मुसीबत में आ चुकी होती है और हर कोई उसे मारकर उसकी लॉटरी का हकदार बनना चाह रहा होता है। इतने पे उसको मिलता है एक आर्मी रिटायर्ड पर्सन जो कि होता है John Cena. वो कहती है कि अगर तुमने मुझे सुबह तक बचा लिया तो मैं अपनी लॉटरी का आधा हिस्सा तुम्हें दे दूंगी। तो भाई ये मूवी तो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लग रही है थीम के हिसाब से। थीम से ही हमें अंदाज़ा हो गया कि हमें John Cena की काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फाइटिंग देखने को मिलेगी। फ्रेंड्स, जैसे कि हम सबको पता ही है कि ब्रॉन ब्रेकर ने काफ़ी तेज़ी से WWE में अपनी जगह बनाई है और वो NXT चैंपियनशिप मैचेस में भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन तरीके से खेलते हुए नजर आए हैं हमें। लेकिन अब उनकी प्लानिंग कुछ यूँ है कि वो WWE इंटरनेशनल चैंपियनशिप की तरफ जाएं, चैंपियनशिप को जीतें ताकि वो समर स्लैम में सैमी ज़ैन के साथ मैच कर सकें। वेल फ्रेंड्स, जब ब्रॉन ब्रेकर का इंटरव्यू लिया गया तो उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया है कि WWE में एक ये बात बहुत ही ज़्यादा अच्छी है कि सभी जो है एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। इनफैक्ट उन्होंने तो ये भी बताया कि भाई roman reigns और सीएम पंक ने उनकी बहुत ज़्यादा मदद की है, उनका आगे बढ़ने में बहुत ज़्यादा हेल्प की है। ब्रॉन ब्रेकर का तो कहना है कि roman reigns और सीएम पंक उनके मेंटोर हैं। इन दोनों ने ब्रॉन ब्रेकर को काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव वाइब्स दी हैं, उनको टिप्स दी हैं, ट्रेन किया है और बताया है कि मैचेस में और WWE में आगे बढ़ने के लिए किन किन चीज़ों पे फोकस करना चाहिए। तो यार ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है कि जो हमारे ऑलरेडी सुपरस्टार्स हैं वो नए लोगों को ट्रेन करते हैं, इनफैक्ट उनको मोटिवेट करते हैं कि किस तरह से उनको आगे आना है। वेल यार अमूमन तो ये होता है कि जो सुपरस्टार्स होते हैं वो कभी नहीं चाहते कि नया आने वाला बंदा अच्छा खेले और वो हमारी जगह ले ले, लेकिन WWE में ऐसी कोई भी बात नहीं है। काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी और मोटिवेशन वाला माहौल हो चुका है WWE में। वेल आपको WWE के बारे में ये बात जानकर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और bell icon का बटन दबाना भी बिल्कुल भी मत मिस कीजिएगा, क्योंकि इसके बाद आने वाली वीडियोस में भी आपको बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग न्यूज़ और बातें पता चलने वाली हैं। Thank you for watching my channel.